दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले दोस्तों वीडियो को कर लीजिए लाइक दोस्तों, उसके बाद चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल Notification ऑन कर लीजिए ताकि आपके पास लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी का अपडेट सबसे पहले पहुंचता रहे। तो चलिए आपको बताते हैं कि आज यहाँ पे कौन सी भर्ती निकल के आई है, इसके लिए आपको आवेदन कैसे करना है और फॉर्म को कैसे भरना है।
दोस्तों 2022 वन विभाग यानी Forest Department की लेटेस्ट भर्ती लेके आ गए हैं। योग्यता यहाँ पे केवल बारहवीं पास रखा गया है। एक महीने में तिरसठ हज़ार रुपये आपको स्टार्टिंग वेतन मिलेगा। वन रक्षक होगा, वन पाल होगा। दोस्तों आपको बता दें कि बहुत सारे पदों की भर्ती निकल के आ चुकी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा वैकेंसी का डिटेल ओपन होकर आ गया है। दोस्तों आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं Forest Department recruitment 2022 से Apply Online. दोस्तों आपको यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म भरना पड़ेगा। योग्यता केवल बारहवीं पास रखा गया। आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं दोस्तों फॉरेस्टर हो गया, फॉरेस्ट रेंजर हो गया। इसके साथ दोस्तों बहुत सारे पदों की भर्ती निकल के आ गई। आप यहाँ पे पढ़ लीजिए दोस्तों फॉरेस्ट गार्ड हो गया। इसके साथ दोस्तों यहाँ पे देखिए फॉरेस्टर हो गया और यहाँ देखिए फॉरेस्ट रेंजर, वन रक्षक हो गया, वन पाल होगा, वन क्षेत्रपाल होगा। दोस्तों बहुत सारे पदों की भर्ती निकल के आ चुकी है। तो अगर आपको भी 2022 में वन विभाग में नौकरी चाहिए, आप भी कक्षा बारहवीं पास है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, तभी आपको सब कुछ समझ में आने वाला है। तो वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो नीचे आपको छोटा सा लाइक का बटन दिख रहा होगा, उसको दबा के लाइक कर दीजिए। तो चलिए आपको बताते हैं कि 2022 में यहाँ पे जो वन विभाग यानी Forest Department की भर्ती निकल के आई है, इसका आपको वैकेंसी का डिटेल कैसे देखना है और फॉर्म कैसे भरना है। तो दोस्तों अगर आप भी वैकेंसी का डिटेल देखना चाहते हैं तो आपको इस वेबसाइट पर चले आना होगा, गो वैकेंसी डॉट इन। इसका लिंक आपको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में पिन कर दिया है, तो आप उस पर ओके करेंगे तो आपके सामने ये वैकेंसी का डिटेल ओपन होकर आ जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं वन विभाग भर्ती 2022, योग्यता बारहवीं पास। यहाँ पे वेतन आपको एक महीने में तिरसठ हज़ार रुपये स्टार्टिंग वेतन मिलेगा। वन रक्षक होगा, वन क्षेत्रपाल हो गया। Apply Online आवेदन शुरू कर दिया गया। दोस्तों आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं Forest Department recruitment 2022 Apply Online. दोस्तों आपको यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म भरना पड़ेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा भर्ती का डिटेल आपके सामने ओपन होकर यहाँ पे आ गया है। दोस्तों दोस्तों आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं कैंडिडेट यहाँ पे बताया गया कि 12th pass can apply. अगर आप भी कक्षा बारहवीं पास हो तो आप भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे पोस्ट करने में बताया गया कि 204 पदों की बड़ी भर्ती निकल के आ चुकी है। यहाँ पे पढ़ लीजिए दोस्तों फॉरेस्ट गार्ड हो गया, फॉरेस्टर हो गया, फॉरेस्ट रेंजर पदों की भर्ती निकल के आ चुकी है। एप्लीकेशन फॉर्म भरने का मोड यहाँ पे ऑनलाइन रहने वाला है दोस्तों। इसके साथ नीचे आप यहाँ पे आएंगे तो इसका फॉर्म भरना देखिए उन्नीस मई से शुरू कर दिया गया है दोस्तों। और यहाँ पे देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन का आपको डिटेल देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे इस चीज़ को पढ़ सकते हैं कि 2022 के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है। तो दोस्तों कम से कम योग्यता यहाँ पे बारहवीं पास रखा गया है और वेतन आपको एक महीने में उन्नीस हज़ार रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार रुपये पर मंथ आपको वेतन मिलने वाला है। अट्ठारह साल से लेकर दोस्तों सैंतीस साल के एज लिमिट रखा गया है। इसके साथ यहाँ पे देखिए सिलेक्शन प्रोसेस को भी लेके बताया गया है कि आपका रिटन टेस्ट होगा, फिजिकल टेस्ट होगा, डीवी होगा, मेडिकल एग्जाम के माध्यम से नौकरी मिलेगा। और यहाँ देखिए फॉर्म भरने का फीस बताएगा कि कितना आपको फीस यहाँ पे देना पड़ेगा।
इसके साथ दोस्तों नीचे आप यहाँ पे आएंगे तो स्टेप टू अप्लाई बता दिया गया कि आपको फॉर्म को यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है। और यहाँ देखिए Direct आपको ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक दे दिया गया, तो इस वेबसाइट पे जाके आप इसके लिए आवेदन भी कर सकते हैं। इसके साथ Direct यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक दे दिया गया, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया है, ऑफिशियल Notification भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको भी वैकेंसी का डिटेल देखना है तो इसका लिंक आपको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में पिन कर दिया है, आप उस पर ओके करके पूरा वैकेंसी का डिटेल देख सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।